So hello and welcome guys. तो सुबह सुबह जैसे ही मैं अपने दोस्त बिग स्मोक के घर पहुंचा, वहाँ पर एक पूरी गैंग ने मुझे घेर लिया। जैसे मैंने दो लोगों को मारा, पूरी गैंग भाग खड़ी हुई, पर मैंने उनको भागने नहीं दिया और एक एक करके सबको निपटा दिया। तो इसी के बाद मैं स्टार्ट करता हूँ अपना आज का मिशन जस्ट बिजनेस, जो कि बिग स्मोक के साथ होगा। मैं उसके घर पहुँचा, वो नहीं दिखा तो मैंने गेट खटखटाया, पर वो गाड़ी के पीछे से निकला। एंड he said कि भाई आज बहुत ज़रूरी मीटिंग है, या तो वो मीटिंग है या फिर वो मेल्टिंग है, क्योंकि अगर वो मीटिंग सक्सेसफुल नहीं रही तो वहाँ पर बहुत गंदा तगड़ा पंगा होने वाला है, because वो जो टीम है वो गैंगस्टर्स की टीम है और हमारे अपोजिट गैंग की टीम है। मैं सोच रहा हूँ कि उनके साथ एक लाइक अच्छी सी मीटिंग कर लूँ। अगर अच्छी मीटिंग नहीं रही तो फिर वहाँ पर होने वाला है gang war. So be ready, gunman सब कुछ पैक कर लेना। तो जैसे हम लोग रेस्टोरेंट तक पहुँचे, बिग स्मोक मुझे समझाने लगा कि भाई थोड़ा सा काबू में रही हो, ये रही हो, वो रही हो, पर उसको नहीं पता कि यही काबू में नहीं रहता है। मैं ऐसे ही बस थोड़ा सा टाइम पास करता, इतनी देर में अंदर से गाली गलौज की आवाज़ आने लगी और जब मैं अंदर गया तो भाई सब लोग बिग स्मोक पे गोलियाँ चला रहे थे। ये चीज़ क्लियर थी कि ये लोग किसी बिजनेस मीटिंग के लिए नहीं, यहाँ पर बिग स्मोक का गेम करने के लिए इसको बुलाया था। और भाई जब मैं साथ हूँ तो इनका गेम तो हो नहीं सकता। बिग स्मोक की थोड़ी सी पावर कम हुई थी और मैंने यहाँ पूरी गैंग निपटा दी है। यह सब कुछ मैं धीरे धीरे पैसे और गन कलेक्ट करते हुए, because गरीब तो हम हैं ही इस गेम में। बिग स्मोक के पास जा ही रहा था तभी मुझे एक बुलेट प्रूफ जैकेट दिखी जिसकी बहुत ज़रूरत मुझे फील हुई, तो बुलेट प्रूफ जैकेट मैंने ले ली है और मैं चला गया बिग स्मोक के साथ। भाई जैसे हम लोग छत पर पहुंचते हैं, छत पर जब लाइक जो रेस्टोरेंट का एग्जिट था वहाँ पर भी बहुत सारे लोग हमारा वेट कर रहे थे, पर हमारे पास तो अब बुलेट प्रूफ जैकेट भी थी, तो अब कहाँ डरने वाले हम किसी से। एक एक करके मैंने सबको कर दिया ख़त्म और यहाँ से हम लोग बाइक लेकर निकल गए। आए गाड़ी में थे पर बाइक लेके निकले क्योंकि बाइक से ज़्यादा ईजी रहेगा, किसी भी शॉर्टकट में निपटा सकते हैं। लेकिन भाई उन लोगों के पास इतने बंदे हैं ना जिसकी कोई हद नहीं है। उन्होंने एक बाइक, एक गाड़ी, एक ट्रक हमारे पीछे छोड़ दिया है। बाइक टूट फूट चुकी है लेकिन एक बाइक और एक ट्रक अभी भी हमारे पीछे चल रहा है। भाई हमने बसों के ऊपर से कुदा दिया है, लाइक उन्होंने बसों को टक्कर मार के उल्टा दिया। बहुत गंदी वाली फ़ाइट हमारी चल रही थी। फिर फुल गैंग लेकर वो गाड़ी के साथ हमारा वेट कर रहे थे, उनको पूरा रास्ता भी पता है हमारा कि हम कहाँ से निकलेंगे। हमने उनकी गाड़ी को किया ब्लास्ट और फिर हम लोग नाले के रास्ते से आगे निकल गए हैं। नाले इतने बड़े हैं कि भाई यहाँ पे तीन तीन बाइक हमारा, चार चार बाइक हमारा पीछा कर रही हैं, दो गाड़ियाँ आ गई हैं और फिर भी हम इनके काबू में नहीं आ रहे हैं। तो भाई जैसे हम लोग आगे निकले हैं ना, उन लोग पागल लोगों ने ऊपर से ही ट्रक भी कुदा दिया है जो कि जस्ट हमारे सर के ऊपर से निकला है। हम बस बच गए हैं थोड़ा सा। हमारी बाइक की हेल्थ अभी शो कर रही है, because अगर बाइक की हेल्थ हुई डाउन तो हमारे साथ हो जाएगा बहुत कुछ गलत, क्योंकि ये सब लोग हमें बहुत मारने वाले हैं गिरने के बाद। तो भाई ये वाला मिशन अभी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग मोड पे चल रहा है। इनकी गाड़ियाँ हो रही हैं ब्लास्ट और भाई बिग स्मोक कुछ भी कहो, बाइक अच्छी चलाता है। लेकिन इस मिशन को देखते हुए आपको पिछला मिशन याद होगा जहाँ पे मैं बाइक चला रहा था और बिग स्मोक को गोलियाँ चलानी थी, उससे एक गोली नहीं लगी थी और मैंने इतने ज़्यादा बंदे मार दिए हैं यहाँ पे। तो आपको समझना पड़ेगा उसको एक्सपीरियंस ज़रूर है बाइक चलाने का, पर गोलियाँ चलाने का नहीं है। भाई बंदे को सारे शॉर्टकट पता हैं, इसने लाइक सुरंग के अंदर डाल दिया है नाले के अंदर से, और यहाँ से हम लोग बहुत आराम से निकल जाएंगे ऐसा मुझे फील हो रहा है, because like मोटा बाइक अच्छी चलाता है, आलू जैसा भले ही है पर बाइक अच्छी चलाता है। तो बहुत ही जल्दी हमने ये मिशन कर दिया है कंप्लीट। और इसके बाद मुझे आता है राइडर का फ़ोन कि भाई आज एक और मिशन करना है। आज हम लोग एक बहुत बड़ी रॉबरी करने जा रहे हैं जिसके अंदर हम लोग जाएंगे मिलिट्री बेस। वहाँ पर मेरे अंकल हैं, मेरे नहीं मतलब राइडर के अंकल, जिसका एक बहुत बड़ा शिपमेंट आया हुआ है। लास्ट टाइम याद है आप, जिसका शिपमेंट हम लोगों ने पहले उसके घर से चुराया था बुड्ढे अंकल के, फिर हमने ट्रेन स्टेशन से ट्रेन के ऊपर से चुराया था बॉक्सेस। अब वो शिपमेंट उसने डिलीवर कराया है मिलिट्री बेस पर, because वो चाहता है कि इस बार कोई रॉबरी नहीं हो। पर राइडर को पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि भाई ऐसे ऐसे डिलीवरी हो गई है और उसने मुझे बता दिया है। भाई मैं भी रास्ते में पूरा प्लान सोचते हुए जा रहा हूँ कि अगर मिलिट्री बेस है तो बहुत सारी गन्स चाहिए होंगी, पर सिक्योरिटी ज़्यादा नहीं होगी, वो बेस है, वो मिलिट्री वॉर का सीन नहीं है, वो मिलिट्री बेस है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा गन्स वाले बंदे नहीं होंगे, सिर्फ सिक्योरिटी होगी, उसको हम लोग बहुत आराम से देख लेंगे। अब पॉइंट ये आता है कि वहाँ से जो बॉक्सेस हैं वो चुराएंगे कैसे, तो उसके लिए ट्रक वगैरह चाहिए होंगे। उसकी ज़िम्मेदारी पूरी राइडर ने उठा ली है कि वो ट्रक सारे उठा लेगा अपने आप, और वो ट्रक्स लेकर हम लोग जाएंगे आज मिलिट्री बेस। तो सबसे पहले मैं घर पहुंचकर अब गेम को करूंगा सेव, because यहाँ तक की जो परफॉर्मेंस है वो भी सेव करना ज़रूरी है, वरना फालतू में हमें ये जो मिशन किया है ये दोबारा करना पड़ सकता है। तो भाई गेम को किया मैंने सेव और मैं जा रहा हूँ अब राइडर के पास। राइडर हमेशा वही अपना गांजा मार के बैठा हुआ है और सारा प्लान इसके दिमाग में रेडी है, बट इस, इस कंडीशन में हो कि ये प्लान बता पाए। तो मैंने जाकर उसे जगाया, वो कहता हाँ भाई क्या हाल है रामलाल। मैं कहा रामलाल नहीं, सीजे नाम है मेरा, सीजे नाम है, तूने बुलाया है, प्लान बता और फिर चल मेरे साथ। तो कहता हाँ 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 मुझे याद आ गया, प्लान पूरा रेडी है, बाहर वैन खड़ी है, वैन में बैठ के चलते हैं और हम लोग इस मिशन को कंप्लीट कर देंगे चुटकी बजाकर, because वहाँ पर होने वाले हैं नॉर्मल, अ, माली एंड ऑल। मैंने कहा भाई मिलिट्री बेस है, माली क्यों होगा वहाँ? कह रहा हाँ हाँ माली नहीं होगा वहाँ पर, मिलिट्री वाले होंगे, पर उनको भी चुटकी बजा कर देख लेंगे हम लोग। मैंने कहा भाई तू और तेरा गांजा किस दिन मरवा देंगे हम लोगों को। तो भाई हम लोग वैन लेकर निकल गए हैं, वैन लेकर हमें जाना है ऑलमोस्ट सिटी के बाहर जहाँ पर मिलिट्री बेस है।
और उस मिलिट्री बेस पर मुझे नहीं पता सिक्योरिटी कितनी होने वाली है। जानने के लिए प्लीज़ पूरी वीडियो देखना। एंड अब तक अगर आप इस चैनल पर नए हो, आप लोगों ने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो को नहीं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ कर लो यार। आप लोगों की वजह से लास्ट लास्ट वीडियो तक मेरे 200 सब्सक्राइबर पूरे हो गए थे। एंड मैं चाहता हूँ कि इस मंथ के एंड तक मेरे 300 सब्सक्राइबर पूरे हो जाए। पूरे मंथ में सिर्फ 100 सब्सक्राइबर का टारगेट लेके चल रहा हूँ, बहुत कम है। जितना सपोर्ट आप लोग करते हो उसके हिसाब से तो बहुत ही कम है, पर लेट्स सी कितना हो पाता है। सो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक और अपने किसी भी गेमर फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, बहुत हेल्प हो जाएगी मेरी। अब चलते हैं वापस वीडियो पर। मैंने पूरा शहर देख लिया, मुझे रास्ता नहीं मिला। फिर मुझे पता चला कि ये वाला फ्लाईओवर पार करेंगे तभी पार जाएंगे, वरना बीच में जो है नदी है एक, और उस नदी को पार करने के लिए हमें फ्लाईओवर ही लेना पड़ेगा और वापस आते टाइम भी, because there is no other option. तो भाई ये है वो मार्ग जहाँ पर उतर के हमें पूरा जायज़ा लेना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या है। सबसे पहले तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रिक गेट हैं जो कि पावर ऑपरेटेड हैं। अंदर एक मिलिट्री मैन खड़ा है, वही ओपन करता है, और उसके अंदर एक और इलेक्ट्रिक शटर है जो कि मिलिट्री मैन ही अप्रूव करता है। तो हमें ये दोनों शटर पहले तो खोलने पड़ेंगे। इसके लिए कुछ बटन्स हैं, बटन पे या तो हमें हाथ मारना पड़ेगा या गोली, या फिर सब्सक्राइब का बटन फेंक के मारना पड़ेगा, बट मारना पड़ेगा तभी खुलेगा वो। तो भाई मैं देख रहा हूँ अंदर एक मिलिट्री मैन खड़ा है, मेरे को दीवार पर चढ़ने पर कुछ नहीं बोला उसने, तो मेरे को यहाँ पे चढ़ने पर भी नहीं बोलेगा। यहाँ पर चढ़ते ही मैं सोच रहा हूँ उस पर गोली मार देता हूँ और गेट खुल गया, गेट खुल गया भाई, गेट खुल गया। और मिलिट्री मैन मुझे कुछ नहीं बोला, पर राइडर इतना कुत्ता आदमी कि उसने मेरे को गोली मार दी, गोली नहीं मार दी, उसने मेरे को ट्रक से टक्कर मार दी और मैंने जाकर शटर पे गोली मार के उसको भी खोल दिया। तो भाई अब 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 हमारे शटर खुले हुए हैं। अब हमें इस पूरे मिशन में क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। हमें ये जो सामने बॉक्सेस रखे हैं ये उठाने हैं इस मशीन से और जाकर अपने ट्रक में रख देने हैं। टोटल हमें छः बॉक्स चाहिए, जबकि यहाँ पर सिर्फ चार रखे हुए हैं। तो बाकी दो हमें देखने हैं कि मिलिट्री बेस में कहाँ पर रखे हुए हैं और हमें वो वाले बॉक्स भी उठाकर रखने हैं। सिर्फ इतना ही नहीं है, हमें ऊपर राइडर की हेल्थ पर भी ध्यान देना है कि राइडर ज़िंदा है या गांजा फूक कर मर गया है। अगर वो गांजा फूक कर फैल हो गया वहीं पे तो उसकी बन जाएगी हिस्ट्री और हमारी केमिस्ट्री हो जाएगी ख़राब, तो हमारा गेम पूरा ख़राब हो जाएगा वहाँ पे और हमें दोबारा लास्ट चेक पॉइंट से करना पड़ेगा। तो भाई फ़िलहाल मेरा तीसरा बॉक्स है ये और राइडर की हेल्थ लगातार कम होती जा रही है। मुझे जल्दी से जल्दी ये करना पड़ेगा। राइडर की हेल्थ फिफ्टी परसेंट हो गई है भाई और हमारा फिफ्टी परसेंट काम हो गया है, बट उसकी हेल्थ और कम हो गई है। ये हमारा फोर्थ बॉक्स है और राइडर की हेल्थ भाई बिल्कुल कम हो चुकी है। मुझे नहीं लगता हम कंप्लीट कर पाएंगे। और जैसे ही मैंने ये रखा है राइडर मर गया है और वहाँ पर लिख कर आया राइडर इज़ हिस्ट्री नाउ. अब प्रेजेंट में उसका कुछ काम नहीं है। सो लास्ट चेक पॉइंट की तरह दोबारा से हमने स्टार्ट किया है वहीं से।
और इसको गोली मारकर मैं खोल देता हूँ गेट, नहीं खुला, अब खुल गया। और इस बार मैं ट्रक के नीचे नहीं आऊँगा, मैंने मारी है पहले इस बंदे को गोली, फिर इस बंदे को गोली और फिर इसको गोली। पर पीछे से किसी ने गोली चलाई थी तो तीनों मैंने मार दिए हैं। तो भाई पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपको सिर्फ और सिर्फ अंदर ध्यान नहीं देना है, आपको बाहर राइडर की भी हेल्प करनी पड़ेगी, because rider अकेला कुछ नहीं कर पाएगा। आपको पता ही है, वो गांजा मार के बैठा हुआ, उसको मिलिट्री वालों में भी सीजे ही नज़र आएगा, वो बोलेगा हाँ भाई मारो मुझे, कोई बात नहीं। तो जैसे आप अंदर अपना लाइक टास्क कर रहे हो, बाहर आपको देखना राइडर की हेल्थ जैसे थोड़ी सी कम होती लगे मीन्स उस पर अटैक हो रहा है। आप गाड़ी छोड़ो, जाओ उन बंदों को मारो और फिर वापस अपने काम पर आओ, तभी ये मिशन बहुत इफेक्टिवली आप कंप्लीट कर पाओगे, वरना ये मिशन कंप्लीट नहीं होने वाला है, बहुत मुश्किल है। तो भाई गाड़ी बहुत आराम से आप कर लोगे। और उसने बोला भाई आ गए हैं मिलिट्री वाले, तो मैं तुरंत उतर के गया भाई, इसको निपटाया और देखा इधर उधर कोई और है क्या। तो भाई इस राइडर की हेल्प आपको ही करनी पड़ेगी, वरना राइडर कुछ नहीं कर पाएगा। और मिशन सिर्फ इतना ही नहीं है, अभी इसके बाद बहुत बचता है। ये छः के छः बॉक्स लेने के बाद भी आपको बहुत टाइम लगेगा। तो ये मेरे चार बॉक्स हो गए पूरे, दो बचे हैं, लेकिन तब तक एक मिलिट्री वाला फिर से आ गया और दूसरी साइड भी आ गया था। तो उन दोनों मिलिट्री वाले को मैंने निपटाया और दो बॉक्स और ढूँढने के लिए मैं चला गया। भाई इसके अंदर किसी भी कोने में मुझे कोई बॉक्स नज़र नहीं आया, मीन्स वो बॉक्स बाहर होंगे। सामने बॉक्स पड़े हैं बट वो उठाने लायक नहीं है। हाँ ये रहे, ये रहे, ये रहे, एक ये रहा और दो दूसरी साइड है। हाँ दो दूसरी साइड भी बॉक्स पड़े हुए हैं, टोटल तीन बॉक्स बाहर हैं, हम इसको उठा सकते हैं। इसको करते हैं बाद में, तो फटाफट रखते हैं बाहर। एक मिलिट्री वाला सीजे को बाहर, मिलिट्री वाला राइडर को निपटा रहा है तो उसको भी निपटाते हैं फटाफट, वरना गेम हमारा बड़ा जल्दी ख़त्म हो जाएगा। बाहर कोई नहीं बचा है, एक बॉक्स हमारा बाकी है। हाँ मेरी अभी तक वो बुलेट प्रूफ जैकेट अभी भी चल रही है जो कि हमें लास्ट मिशन में मिली थी, जस्ट बिजनेस वाले मिशन में। और ये है हमारा लास्ट बॉक्स। पॉसिबली इसके बाद हमारा गेम हो जाएगा कंप्लीट, because मैं जो आपको चेक पॉइंट दिखाता हूँ ना कि अगर गेम आपका कंप्लीट नहीं हुआ तो चेक पॉइंट यहाँ से स्टार्ट होगा, वहाँ से नहीं होता है। आपको अगेन राइडर के घर से दोबारा राइड स्टार्ट करनी होती है और उसके बाद आप यहाँ पहुँचते हो। तो भाई अब हमारा मिलिट्री बेस का काम हो गया है कंप्लीट और अब हम ट्रक लेकर निकल गए हैं। अगर आपके पीछे मिलिट्री आती है गाड़ी लेकर, तो जो गन के या फिर बॉम्ब के डब्बे आप लोगों ने चुराए हैं वो उठाकर राइडर फेंक सकता है, अगर आप हॉर्न वाला बटन दबाते हो तो। जितनी बार आप हॉर्न जितनी बार आप हॉर्न प्रेस करोगे उतनी बार वो बॉम्ब के डब्बे पीछे फेंक देगा और उनकी जो लाइक गाड़ियाँ हैं वो ब्लास्ट हो जाएंगी। तो आप इजीली एस्केप कर पाओगे। एस्केप करने के लिए भाई आपको ओ शिट, ओहो, उसके हाथ से जो बॉम्ब का डब्बा था वो उसके पास ही फट गया है और राइडर हो गया है फिर से हिस्ट्री। ये है हमारा थर्ड अटेम्प्ट और इसमें बैठानी पड़ेगी केमिस्ट्री। भाई गेट हमने खोल दिया है। सबसे पहले अंदर घुसते ही मैंने किया लाइक गार्ड को ख़त्म, ये दूसरा बंदा ख़त्म, ड्रॉर खोला, ड्रॉर नहीं मतलब शटर खोला और अंदर के मिलिट्री वालों को निपटा दिया। तो अभी एक भी मिलिट्री वाला बाहर नहीं है। अब जैसे जल्दी से ये सारे के सारे बॉक्सेस रखते हैं अंदर और जितने भी मिलिट्री वाले बीच में आएंगे उनको फिर से निपटाना है, उसके राइडर को बचाना है। तो गाइस इतनी मेहनत करके पूरा मिशन का मैं अच्छे से वीडियो आपके लिए लेकर आता हूँ। एक सब्सक्राइब और एक लाइक आपसे डिज़र्व भी करता हूँ। सो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, और आपके हिसाब से इस गेम का सबसे अच्छा मिशन कौन सा है कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड आप लोगों ने बोला था कि यार अगर मैं मिशन करता रहता हूँ ना तो एक गन शॉप ओपन हो जाती है, जो कि मुझे अभी तक नहीं दिखी है। क्या सारे मिशन कंप्लीट करने के बाद गन शॉप ओपन होगी या उससे पहले हो जाएगी? प्लीज़ एक बार कमेंट करके बताना कि लास्ट मिशन कौन सा है जिसके बाद गन शॉप ओपन हो जानी है, सो that मैं जल्दी से जल्दी उस मिशन को ढूंढूँ और कर दूँ। मिलिट्री वाले फिर से आ रहे हैं बीच में, उनको ख़त्म करके अभी तीन बॉक्स हमारे बाकी हैं। हाँ, तो वो मिशन ज़रूर बताना है जिसके बाद हमारी गन शॉप ओपन हो जाएगी, बिकॉज मैं एक्सप्लोर करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ कि कौन कौन सी गन हमें मिलने वाली है और मैं सारी गन्स खरीद के कुछ एक नया ही एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो ये था हमारा फोर्थ बॉक्स। बार बार फिर से मिलिट्री वाले दो दो लोग हैं और एक को निपटाया, दूसरे को निपटाया एंड डन। दो बॉक्स हमारे पास बाकी हैं। These are more outside. हाँ, राइडर मेरे को बता रहे कि बाहर और डब्बे पड़े हुए, पर मिलिट्री वाला फिर से आ गया है, निपटा दिया। और है क्या, है कोई? भाई मैं सोच रहा था कि जैसे गाड़ी को हम धक्का मारते हैं तो इनमें गाड़ी हिल जाती है, पर बॉक्स नहीं हिल रहा है। तो बॉक्स मिशन का पार्ट है, इसलिए वो हिलेगा ही नहीं जब तक इस मशीन से नहीं उठाएंगे हम लोग। और वैसे भारी भी बहुत है। भाई फिर से एक मिलिट्री वाला मेरे सामने आया। हम्म, भाई मिलिट्री वाला पावर तो होती है यार, उठा के बाहर फेंका सीधा मुझे। तो इसी के साथ ये था हमारा फिफ्थ बॉक्स गाड़ी के अंदर। और फिर से एक मिलिट्री वाला आया भाई। राइडर की पावर बहुत कम रह गई है, तो इस बार हम चांस नहीं ले सकते हैं। एक भी मिलिट्री वाला दिखेगा, पहले हमें मिलिट्री वाले को मारना पड़ेगा। फिर से दिखा, फिर से ख़त्म। राइडर अपना मस्त घूम रहा गांजा मार के, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई उसको गोलियां पड़ रही हैं, उसको फ़र्क ही नहीं पड़ रहा भाई। एक फिर से आया मिलिट्री वाला, उसको तो हम इसी से मारते हैं भैया। नहीं नहीं नहीं, तू आ, अरे आ तू आ। नहीं यार ये मर ही नहीं रहा भाई, नहीं मर रहा है तो गोली मार देंगे और क्या करेंगे भैया।
ये है हमारा लास्ट बॉक्स और इसको लेकर हमें निकलना है बस। पिछली बार जो गलतियाँ हमने की थी वो नहीं करनी है, क्योंकि एनी how हमें इसमें से सिर्फ एक ही डब्बे की ज़रूरत है। इतने सारे डब्बे हमने इसलिए उठाए ताकि रास्ते में ज़रूरत पूरी हो सके। अभी राइडर की हेल्थ इतनी कम है कि गलती से एक भी बॉक्स उसके पास फटा रास्ते में तो फिर से उसके हिस्ट्री हो जाएगी और हमारी केमिस्ट्री बिगड़ जाएगी। अब फटाफट इस मिलिट्री वाले को मारकर हम लोग निकलते हैं आगे की तरफ। हमें जाना है विलो फील्ड, जहाँ पर हम इस पूरे पूरे बॉक्स को छुपा देंगे। अभी देख लो कोई पुलिस वाला हमारे पीछे नहीं पड़ा हुआ है, पुलिस वाले साइड में ही थे पर हमारे पीछे नहीं पड़े हैं। और अभी मैं कोई चांस ना लेते हुए राइडर के थ्रू बहुत सारी बॉक्सेस बाहर फिकवा रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए। मैंने रूट भी चेंज कर लिया है और बॉक्स भी मैं फेंके जा रहा हूँ। ये वाला लास्ट बॉक्स फेंकने के बाद I think सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, हमें फेंकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ बस ये सीधा हो जाए। नहीं यार नहीं, इतना दूर आकर ये मिशन फेल नहीं कर सकते हम लोग। सीधा सीधा सीधा, थैंक गॉड. बस अब सीधे इसी रूट में हमें जाना है घर बिना उल्टे पलटे, बिकॉज बहुत मेहनत ऑलरेडी लग चुकी है। सो गाइज ये हो गया है मिशन कंप्लीट। हमारे पीछे कोई नहीं पड़ा हुआ है। राइडर अपना पूरा गांजा मार के एक हाथ से पकड़ के खड़ा हुआ है, ये नहीं कि बैठ जाए तो मिशन कंप्लीट हो गया भाई, फिर भी नहीं बैठ रहा है। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताना, क्या अच्छा लगा और क्या बुरा लगा प्लीज़ बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब कर लेना, नहीं आती है तो मत करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्यों नहीं आई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने घर वालों का रखो ध्यान। तब तक के लिए राम राम।